हेलो फ्रेंड्स, आप देखना शुरू कर चुके हैं इस यूट्यूब चैनल का tips and tricks for client video tutorial series. इस सीरीज़ में हम क्लाइंट्स के जो मिथ होते हैं या ट्रुथ होते हैं उसको सामने लाया जाता है, उसके बारे में उसको जो रिवील किया जाता है कि उनके क्या मिथ हैं और क्या ट्रुथ है। ओके, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि मैं बहुत से जगह देखा है कि उनको मिथ बना हुआ है या उनको पता नहीं होता या वो इस बारे में मुझसे क्वेश्चंस पूछते हैं कि क्या मेरी website डायनेमिक है। ठीक है, तो हम आपको इसमें आपको आज रिवील करेंगे कि डायनेमिक website का कंसेप्ट क्या होता है, डायनेमिक website में कितने मिनिमम फीचर्स होने चाहिए और क्या-क्या तरीके से आप फिर अपना खुद के पोर्टल को या सॉफ्टवेयर को आप सेल्फ एवेल्यूएट करें कि क्या वो ऐसा कर रहा है या नहीं कर रहा है। आप सेल्फ एवेल्यूएट करें, इसमें कोई टेक्निकल एक्सपर्टीज़ की ज़रूरत नहीं है। मैं आपको सिंपल सिंपल आपको बताऊंगा। तो first of all first point, क्या अगर हम उस पर डायनेमिक का एक्सटेंशन लगा दें या हमारी website पर डायनेमिक का एक्सटेंशन लगा हुआ है तो हमारी website क्या डायनेमिक हो जाएगी? जैसे फॉर एग्जांपल ये एक है ना साहब हैं, ये मुझसे ये बोलते हैं कि हमारी website जो है डायनेमिक है। क्यों डायनेमिक है? क्योंकि उनके, उनके हर एक पेजेस के एक्सटेंशन पे पीएचपी लगा हुआ है, या ए एस पी एक्स लग जाएगा या जस्ट पीएचपी लग जाएगा, तो इससे क्या वो website है ना डायनेमिक हो जाएगी? नहीं, एक्सटेंशन लग देने से तो ये बिल्कुल भी आप नहीं, गारंटीड नहीं है कि वो डायनेमिक website है। मतलब इस, इस लेवल तक की उसमें ये मिथ है कि सामने वाले ने इस चीज़ के लिए सिर्फ एक्सटेंशन चेंज करने का चार्जेस भी ले लिए। ठीक है, ये हमारे, ये चार्जेस भी ले लिए। और भी कई कई सारे मैं एग्जांपल्स बता दूंगा। देखिए बहुत सारी website हैं जो उनके सिर्फ लास्ट में, खैर इसमें तो एच टी एम एल लगा हुआ है, लेकिन उनको मिथ है कि अगर हमारी website के आखिरी में या हर एक यू आर एल में आखिरी में कोई एक्सटेंशन लग गया, पी एच पी लग गया, डॉट ए एस पी एक्स लग गया, ए एस पी लग गया, तो हमारी website डायनेमिक हो गई। रॉन्ग, नहीं, आप अपनी website को सेल्फ एवेल्यूएट करें। ठीक है, बट डायनेमिक में ये फंक्शन होता है कि हम उसमें लास्ट में एक्सटेंशन यूज़ कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। 99% यूज़ नहीं किया जाता, वो ए सी एफ यू आर एल कहलाते हैं, search engine friendly U R L. Extension या कोई भी स्पेशल कैरेक्टर नहीं होना चाहिए। That means कि वो ए सी एफ है। ए सी एफ मतलब सर्च इंजन फ्रेंडली, जो गूगल है, बिंग है, जितने भी सर्च इंजन है उनके फ्रेंडली यू आर एल्स होने चाहिए। तो हमारा ये पहला मैं आपको मिथ क्लियर कर दूं कि लास्ट में अगर हमारा जो है एक्सटेंशन या कोई हमने डायनेमिक का एक्सटेंशन लगा दिया तो हमारी website डायनेमिक हो गई, नहीं, रॉन्ग इन्फॉर्मेशन। आप इस चीज़ को करेक्ट करें। अब जैसे अगर मेरे बात करें, मेरे उस website की बात करें तो मेरे किसी भी पेजेस में आपको लास्ट में एक्सटेंशन मिलेगा ही नहीं। हाँ, एक्सटेंशन नहीं मिलेगा, it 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 means कि वो it means कि वो डायनेमिक website है। हाँ, उनको आप ज़रूर बोल सकते हैं कि वो डायनेमिक website है, ठीक है। अगला पॉइंट, अब डायनेमिक website में होता क्या क्या है। डायनेमिक website में आपके पास मिनिमम इतना होना चाहिए कि नंबर वन कि आप कोई भी पेजेस क्रिएट करने का उसमें फंक्शन होना चाहिए। मिनिमम जो एक फंक्शन होना चाहिए वो क्या होना चाहिए कि मैं उसके अंदर पेजेस क्रिएट कर सकूं। क्या कर सकूं? पेजेस को क्रिएट कर सकूं, ठीक है। इन नंबर ऑफ पेजेस को मैं क्रिएट कर सकूं, जितने चाहूँ मैं उतने पेजेस क्रिएट कर लूँ। पेज क्रिएट करने का फंक्शन होना चाहिए मिनिमम। वन नंबर बता दिया मैंने आपको कि मिनिमम उसके अंदर पेज क्रिएट करने का ऑप्शन होना चाहिए। बिल्कुल ज़रूरी नहीं है कि उसके अंदर ये फ़िल्टर ऑप्शन हो, बिल्कुल ज़रूरी नहीं है। कैटेगराइजेशंस का ऑप्शन हो, बिल्कुल ज़रूरी नहीं है। बट मिनिमम उसके अंदर एक पेज क्रिएट करने का, न्यू पेज क्रिएट करने का और पेज जो एग्जिस्टिंग पेज क्रिएटेड है उसको डिस्प्ले करने का एक ऑप्शन होना ही चाहिए। ये मिनिमम है, बिल्कुल ज़रूरी नहीं है। मैंने आपसे बोला है कि बिल्कुल ज़रूरी नहीं है कि उसके अंदर और एडिशनल फीचर्स हों, ये बिल्कुल ज़रूरी नहीं है, ठीक है। उस पेज क्रिएशन के अंदर इमेज इंसर्ट का ऑप्शन होना चाहिए। मैं इमेज, उसमें कोई फ़ोटोग्राफ डालना है तो मैं डाल सकूँ, ठीक है। कोई फ़ोटोग्राफ डालना है और कोई वीडियो डालना है तो वो फंक्शन फीचर्स होना चाहिए। एडिटर के फॉर्मेट में वो पेज खुलना चाहिए। जैसे मैं ये इस पेज को ओपन करके दिखा देता हूँ। एडिटर्स के फॉर्म में यहाँ पर मुझे इंसर्ट पिक्चर, इंसर्ट वीडियो, ये सारे फंक्शंस उसके अंदर होना चाहिए। टेबल्स बनाने का ऑप्शन होना चाहिए, कोई अदर टूल का ऑप्शन होना चाहिए। तो ये कोई बड़ा टास्क नहीं होता कोडिंग के लेवल पे, ये बहुत छोटा टास्क है। अगर अनएक्सपीरियंस developer भी है जिसने अभी भी इन डेवलपमेंट का नॉलेज लिया है, वो भी इस एप्लीकेशन को बना सकता है। तो ये क्लाइंट के ऊपर है कि वो इस चीज़ को चेक करे कि वो लॉगिन जब अपने डायनेमिक पोर्टल पे लॉगिन करे तो उसको मिनिमम एक पेज बनाने का क्रिएशंस का ऑप्शन होना चाहिए, ठीक है। नंबर टू, अब पेजेस हमने बना लिया, अब हमें पेजेस को डिफरेंट डिफरेंट लोकेशंस पे डिस्प्ले कराने का ऑप्शन होना चाहिए। मतलब ये मैं इस वाले मेनू में उस पेज की लिंक बनाना है, या इस इन इस वाले मेनू में पेज की लिंक बनाना है, या इसमें पेज की लिंक बनाना है, या इसमें पेज की लिंक बनाना है। तो हमारे पास अगला ऑप्शन उसमें मेनू क्रिएट करने का मिनिमम ऑप्शन होना चाहिए कि वो अपने लिंक्स बना सके और पर्टिकुलर वो किस लोकेशन पे वो लिंक दिखेगा। जैसे मैं इसकी बात करूं तो यहाँ पर कितनी चीज़ होनी चाहिए, उसका टाइटल डालने का ऑप्शन होना चाहिए। पेज टॉप, पेज टॉप मतलब ये ऊपर का ब्राउज़र का टाइटल डालने का ऑप्शन होना चाहिए, टूल टिप होना चाहिए, यूआरएल कौन सा डालना है या किस पेज को लिंक कर रहे हैं उसका ऑप्शन होना चाहिए। एलियास जो A C F search engine friendly का एलियास होता है ये होना चाहिए। ये आप चाहे पेज पे क्रिएट करने का ऑप्शन हो चाहे आपका मेनू पे क्रिएट करने का ऑप्शन हो, बाकी ये सब ऑप्शन हो चाहे ना हो उससे कोई मतलब नहीं है। दूसरा कीवर्ड्स, कीवर्ड्स हर पेजेस का अपना अपना क्रिएट करे। मेटा ऑथर्स में था कीवर्ड्स, मेटा डिस्क्रिप्शंस, ये ऑटोमेटिक हर पेज का इंडिविजुअली क्रिएट करे, तो वो ऑप्शन चाहे पेजेस पे क्रिएट करने का ऑप्शन हो चाहे वो मेनू पे क्रिएट करने का ऑप्शन हो, पर ऑप्शन होना चाहिए। ये सब ऑप्शन हो चाहे नहीं हो, जैसे इसमें सब चीज़ में मैंने ऑप्शन दिया हुआ है, मैं मल्टीपल ऑप्शन बना सकता हूँ कि कैटेगरी को जोड़ने का ऑप्शन, कैटेगरी से मेनू बनाने का ऑप्शन दिया हुआ है, इस पोर्टल में ये दिया हुआ है। लेकिन ये सब हो चाहे नहीं हो उससे कोई इतना ज़रूरी नहीं है, लेकिन मिनिमम मेनू ऑप्शन बनाने का ऑप्शन होना चाहिए। जैसे मैं यहाँ कैटेगरी से भी मेनूज क्रिएट कर सकता हूँ, यहाँ से कैटेगरी से भी मेनू, किसी भी कैटेगरी का मेनू लिंक क्रिएट कर सकता हूँ, किसी भी पेज का क्रिएट कर सकता हूँ। अब जैसे मैं पेज पे दिखा देता हूँ आपको, किसी भी आर्टिकल्स का क्रिएट कर सकता हूँ, किसी प्रोडक्ट का भी क्रिएट कर सकता हूँ। ये मिनिमम नहीं है, लेकिन मेनू लिंक क्रिएट करने का ऑप्शन होना चाहिए, ये मिनिमम है। ठीक है, आप इस बात को आप समझ लीजिए कि ये दो अहम पॉइंट्स हैं। नंबर तीन, नंबर तीन क्या है कि हमारे वेबसाइट्स में बहुत छोटे छोटे बहुत छोटे छोटे कस्टम मॉड्यूल्स होते हैं। जैसे मैं एक वेबसाइट्स पे दिखाता हूँ आपको, जैसे ये कस्टम मॉड्यूल्स होते हैं ना, छोटे छोटे बॉक्स बने हुए दिखते हैं किसी किसी वेबसाइट पे आपने देखे होंगे। ये पता नहीं क्यों सो गया है। छोटे छोटे जो बॉक्स दिख रहे हैं, एक बॉक्स ये दिख रहा है, एक बॉक्स दिख रहा है, दो तीन चार पाँच मल्टीपल बॉक्सेस दिख रहे हैं, नोटिस बोर्ड के बॉक्स दिख रहे हैं। तो जो हमारे छोटे छोटे कस्टम ब्लॉक्स होते हैं, वो custom blocks का ऑप्शन होना चाहिए कि मैं custom blocks क्रिएट कर सकूं। क्रिएट करने का ऑप्शन नहीं हो तो मिनिमम कम से कम आठ नौ दस है ना custom blocks बनाने के उसमें ऑप्शंस होने चाहिए। जैसे ये मैं बना चुका हूँ, कई सारे ऑप्शंस हैं, custom blocks के ऑप्शंस हैं, ये होने चाहिए, क्योंकि आप वेबसाइट में से पेजेस और मेनू से आप वेबसाइट का लुक नहीं जनरेट कर सकते, आपको कस्टम ब्लॉक की ज़रूरत पड़ती है। कस्टम ब्लॉक मैं और भी कहीं दिखाता हूँ आपको, और भी कई सारी चीज़ें दिखाना पड़ता है, है ना। आपको अपना विज़न दिखाना होता है, मिशन दिखाना होता है, कई सारी चीज़ें दिखानी पड़ती हैं। तो हमारे पास कस्टम ब्लॉक का ऑप्शन होना चाहिए और उसको एडिट करने का ऑप्शन होना चाहिए। इट इज़ मिनिमम, ये मिनिमम है, ये होना ही चाहिए, हर हालत में होना चाहिए। ये देखिए वेलकम मैसेज है, विज़न है, मिशन है, मोटो है, पॉलिसी है, अदर वेबसाइट्स की लिंक्स डालनी है, नोटिस बोर्ड टाइप लिंक्स डालनी है। ये ये मिनिमम है, ये इतना होना चाहिए, ठीक है। अगला पॉइंट्स, अगला पॉइंट्स क्या है कि हमारी website में इंक्वायरी का मिनिमम एक इंक्वायरी फॉर्म होना चाहिए। हर हालत में एक सिंगल इंक्वायरी फॉर्म होना ही चाहिए, ये इंक्वायरी फॉर्म होना ही चाहिए, ठीक है। क्यों? क्योंकि अगर हमने website बना दी लेकिन हमारे तक उसको कोई पत्र व्यवहार करने का अगर ऑप्शन नहीं है, कोई अगर आ, आपको मैसेज करने का कोई ऑप्शन नहीं है, मुझे आपसे अपना नाम नहीं शेयर करना, ईमेल नहीं शेयर करना, मोबाइल नहीं शेयर करना, पर फिर भी मेरे को आप तक मैसेज पहुंचाना है, कोई बात पूछना है, कोई क्वेश्चंस करना है, चार गालियाँ ही बकना है, तो इंक्वायरी फॉर्म होना चाहिए। आपके पास एक क्वायरी फॉर्म होना चाहिए। इट इज़ मिनिमम, ये होना ही चाहिए। हम मैं नहीं बात कर रहा हूँ कि बहुत ज़्यादा ख़तरनाक वाले आपके पास फंक्शंस हों या फीचर्स हों, उसमें बहुत ज़्यादा डेंजरस आपके पास ऑप्शंस अवेलेबल हों, नहीं, बट मिनिमम आपके पास एक फॉर्म होना चाहिए जिसमें वो अपना नाम, पता, ईमेल डाल के सब्जेक्ट लाइन लिख के सिंपल ईमेल कंपोज की तरह आपको वो मैसेज कर सके। इतना मिनिमम उसके अंदर होना चाहिए, ठीक है। जैसे मैं अपनी website पे एक इंक्वायरी सबमिट करता हूँ। अब ये तो खैर बहुत एडवांस लेवल पे बना हुआ है, उसमें कई सारे ऑप्शंस हैं, पर इट डजेंट मीन कि आप बिल्कुल हो ही ना, ये भी नहीं होना चाहिए। मिनिमम एक इंक्वायरी फॉर्म होना चाहिए। ये मैंने सेंड कर दिया, ठीक है। मैं जैसे ही सेंड करूँ तो सामने वाले को एक इंक्वायरी ईमेल, वेलकम ईमेल भी पहुँचना चाहिए। और अगर आपने व्हाट्सएप पर मैसेज भेज दिया फिर तो वेल एंड गुड, फिर तो सोने पे सुहागा। अगर उनको व्हाट्सएप पे मिल जाए या एसएमएस मिल जाए और तो फिर तो सोने पे सुहागा, ठीक है ना। अगला ऑप्शन, जैसे इसके अंदर एडिशनल बने हुए हैं, एडिशनल कई सारी फील्ड बनी हुई है, है ना। आप वो फिर जितना वो बहुत ज़्यादा नहीं, इसमें आपके पास कस्टमाइज ऑप्शन होना चाहिए कि मैं अपने फील्ड्स को इनेबल डिसेबल कर सकूं। जैसे यहाँ पर देखिए पिन, सिटी, स्टेट, कंट्री का भी फॉर्मेट है, लेकिन यहाँ पर डिस्प्ले में नहीं आ रही है, दूसरी चीज़ें आ रही हैं। तो ये कस्टमाइज़ करने का इसमें एडिशनल फीचर दिया हुआ है कि आप इंक्वायरी फॉर्म को यूज़र अपने लेवल पे कस्टमाइज़ कर सकता है कॉन्फ़िग में जाके। ये इस पोर्टल में ऑप्शन दिया हुआ है, ये हो चाहे नहीं हो, लेकिन मिनिमम एटलीस्ट इतना तो होना चाहिए ना कि इंक्वायरी फॉर्म हो। बिल्कुल भी ना हो तो ये तो ये तो बात तो समझ में नहीं आई ना कि बिल्कुल भी ना हो, ठीक है। अगला ऑप्शन <clears throat> अगला ऑप्शन क्या है कि हमारी website में हम पेजेस बना रहे हैं, कस्टम मॉडल बना रहे हैं, इंक्वायरी फॉर्म बना रहे हैं, सोशल मीडिया की इंक्वायरी डिफरेंट डिफरेंट हैं, तो डायनेमिकली उसका लेआउट सेट करने का ऑप्शन होना चाहिए। डायनेमिकली मतलब कि मैंने अगर अब मेरे को मेरे दिल में आया है कि साहब ये मोनो गलत जगह आ रहा है यार, मोनो को इधर करना है, नहीं नहीं, ये सर्च बॉक्स इधर नहीं आना चाहिए, सर्च बॉक्स जो है एक नंबर इधर आ जाए, या अरे इंक्वायरी फॉर्म गलत आ रहा है, इंक्वायरी फॉर्म और ऊपर आए ना, ब्लॉक के नीचे आए, तो ये सारे ऑप्शन मतलब लेआउट सेट करने का फंक्शन फीचर्स हर हालत में उस पोर्टल में होना चाहिए। नहीं तो फिर डायनेमिक का मतलब क्या? मतलब डायनेमिक का मतलब ही यही है कि आप जिसके अंदर developer पे किसी भी तरीके से किसी भी रूप में developer पे डिपेंड ना हो, इट इट इज़ डायनेमिक. मतलब आपको developer को किसी भी कार्य के लिए कॉल ना करना पड़े, वो डायनेमिक website है। ठीक है, जैसे मैं एक एग्जांपल के थ्रू बता देता हूँ, जैसे बहुत छोटे एग्जांपल से बता रहा हूँ। जैसे इंक्वायरी फॉर्म है, मैं चाहता हूँ इंक्वायरी फॉर्म थोड़ा सा ऊपर दिखे और आ, उसके बाद वाला जो फॉर्म है वो नीचे दिखे। तो मैं यहाँ पर देखिए मेरे पास ऑप्शन है किस रो कॉलम, रो कॉलम मतलब ये रो है उसके अंदर दो कॉलम है, एक रो है उसके अंदर दो कॉलम है, फिर हर एक में अलग अलग प्लगइन्स उसमें मैं सेट कर पा रहा हूँ। तो Plug n Play ऑप्शन होना चाहिए, डायनेमिक लेआउटिंग का ऑप्शन होना चाहिए। डायनेमिक लेआउटिंग किसी भी तरीके से हो सकती है। वैसे तो 99% जो डायनेमिक लेआउटिंग बनती है वो रो कॉलम के फॉर्मेट में ही बनती है। तो हमारे पास डायनेमिक लेआउटिंग और उसमें सिलेक्शन ऑफ सिलेक्शन ऑफ लेआउटिंग होना चाहिए कि मुझे उस पर्टिकुलर प्लग को किस किस टाइप ऑफ पेजेस पे दिखाना है, होम पे दिखाना है, पेज पे दिखाना है, प्रोडक्ट पे दिखाना है, प्रोडक्ट की कैटेगरीज पे दिखाना है, post पे दिखाना है, कैटेगरी post पे दिखाना है, इशू पे दिखाना है, ऑथर्स पे दिखाना है, एसओ मेंबर पे दिखाना है, डायरेक्टरी पे दिखाना है। मैं सेलेक्ट कर सकता हूँ किस प्लगइन है, कौन सी प्लगइन है, कौन सा लेना है, कौन सा नहीं लेना। उसकी मैं स्पेशलाइज्ड कोई इंटरनली अपनी सी एस एस सेट करना चाहता हूँ तो वो कोई इसकी थीम चेंज करना चाहता हूँ, कोई स्टाइल देना चाहता हूँ तो मैं डायनेमिकली ही उसकी स्टाइल में खुद ही सेलेक्ट कर लूँ, मुझे आपसे नहीं मांगने की ज़रूरत है। उसकी ऑर्डरिंग हो, ऑर्डरिंग मतलब वो किस नंबर पे दिखे, पहले नंबर पे, दूसरे नंबर पे, तीसरे नंबर पे, एक साथ चार मॉड्यूल दिख रहे हैं तो पहले कौन सा दिखे, दूसरा कौन सा दिखे, तीसरे पे कौन सा दिखे, ये सब मैं चूज़ कर सकूँ। ये डायनेमिक लेआउटिंग में ये ऑप्शन होना ही चाहिए। अगर ये ऑप्शन नहीं है तो वो डायनेमिक website नहीं है, वो स्टैटिक website है। मतलब आपको developer को कॉल करना पड़ेगा कि साहब ये मेरा है ना, ये मेरा मोनो ज़रा इधर से उधर कर दो, ये मॉड्यूल इधर से उधर कर दो। आप रोते फिरोगे, उससे मांगते फिरोगे, उससे उससे बोलोगे मतलब वो चार्जेबल हो जाएगा, वो जो भी काम करेगा वो चार्जेबल होगा। मेरे से भी आप बोलोगे कुछ करने के लिए तो मैं भी बोलूँगा कि नहीं साहब इसके चार्ज लगेंगे। पर अगर डायनेमिक में वो मिनिमम फीचर है आरसीएल का, रो कॉलम लेआउट का अगर फंक्शन है तो मुझे आप मुझे कॉल ही नहीं करोगे, कॉल नहीं करोगे तो आपको चीज़ें सस्ती पड़ेंगी और आप इमीडिएट कर पाओगे। आपको जब मन करा, किसी ने बोला कि साहब ये इंक्वायरी फॉर्म नीचे क्यों घुसा हुआ है, आप ऊपर करो, हाँ ये लो, आप गए, आपने इंक्वायरी फॉर्म को उठाया, लो अभी लो इंक्वायरी फॉर्म को मैं जो है <clears throat> ऊपर कर देता हूँ, ये लो, ये कर दिया मैंने इंक्वायरी फॉर्म। कहाँ दिख रहा है अभी मेरा इंक्वायरी फॉर्म? ब्लॉग के बाद। अब कहाँ दिखेगा? ब्लॉग से ऊपर दिखेगा। देखिए खुद ही देखिए, मैं रिफ्रेश कर रहा हूँ, कहाँ आ गया मेरा इंक्वायरी फॉर्म? ब्लॉग के ऊपर। देखिए ब्लॉग नीचे चला गया, इंक्वायरी फॉर्म ऊपर चला गया, ठीक है ना। तो मेरे पास इस तरीके से कई सारे इसके अंदर ऑप्शन हैं, हज़ारों ऑप्शन हैं। मैं नहीं कह रहा हूँ कि हज़ारों ऑप्शंस हों, मैं कह रहा हूँ लेकिन मिनिमम तो हो, मैं रो कॉलम लेआउट सेट कर सकूँ, इतनी मिनिमम उसमें ऑप्शंस होने चाहिए, ये होना ही चाहिए। वहीं अगला फीचर्स, अगर मेरे पास रो कॉलम सेट करने का ऑप्शन है तो मेरे पास कलर थीम चेंज करने का भी ऑप्शन होना चाहिए, सी एस एस सेट करने का ऑप्शन होना चाहिए। देखिए ये ये मैंने अपनी कलर को चेंज करना है तो मैं दो सेकंड में अपनी website का कलर चेंज कर सकूँ, मेरे पास सारे कलर चेंज करने का ये ऑप्शन आ गया। ये देखिए कलर चेंज कर सकूँ, फॉन्ट चेंज कर सकूँ, और कोई किसी का साइज़ घटाना बढ़ाना है, फॉन्ट साइज़ घटाना बढ़ाना है वो चेंज कर सकूँ, कोई और स्पेशल वर्क करना है तो वो कर सकूँ। तो मैं अपनी मिनिमम एफर्ट्स में, मतलब अगर मैं अपने क्लाइंट को बता दूं कि सर यहाँ पर आप जाइएगा और यहाँ पर जाके आप सिर्फ कलर चेंज कर सकते हैं, और कलर चेंज करने की प्रोसीजर उसको बता दी कि आप यहाँ जाइए और इंस्पेक्ट एलिमेंट करिए, आपको इसका जिसका कलर चेंज करना है उसका इंस्पेक्ट एलिमेंट करिए और उसके कलर पे आप है ना कलर जो कलर दिख रहा है कलर वाले कोड से कलर पिक करके आप उसको चेंज कर दीजिए। और अगर वो नहीं कर पा रहा है तो आप उसको चार बार उसको गाइड करिए पर करिए। ये मैंने पिक करा कलर, ये मैंने एक कलर पिक कर रहा हूँ, ये लिया, मेरे को अब ऐसा कलर नहीं लेना, नहीं हटा दो, पिकर हटा दो, अपने अकॉर्डिंग कोई कलर डिफाइन करना है, रेड कलर येलो कलर कौन सा लेना है वो आप ले लो। जैसे अब मुझे ये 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 मुझे कलर लेना है, ये अच्छा लग रहा है, तो ये मैंने कलर कोड लिया, कॉपी करा और यहाँ पर किस जगह पे चेंज करना है ये भी नहीं दिखा देगा आपको। लाइन नंबर थर्टी सिक्स पे चेंज करना है, लाइन नंबर थर्टी सिक्स पे आप गए, लाइन नंबर थर्टी सिक्स ये देखिए दिख रहा है, ये मैंने उठाया और सेव कर दिया, ठीक है। लाइन नंबर थर्टी सिक्स पे चेंज करना है, मैं वो वाला कोड भी कॉपी कर लूँ ताकि आ, मेरे को जब वापस रिफ्लेक्ट करना हो तो मैं कर सकूँ। ये लिया और ये मैंने सेव मार दिया, ठीक है, ये मेरा सेव हो गया। अब मैं यहाँ पर जैसे ही रिफ़्रेश करूँगा अब मेरी website का वो कलर चेंज हो चुका है। अब जो कब कोई website खोलेगा तो उसको नए कलर, नए फ्लेवर, नए क्लेवर के साथ उसको वो चीज़ दिखेगी। आपका लेआउटिंग चेंज, जैसे आदमी अखबार का रोज़ नया नया क्लेवर बनाता है ना, आप उस तरीके से आप रोज़ नए नए, आप अपनी website को, अपने बिजनेस को जीवंत रखने के लिए, देखिए आप अपनी दुकान को तो रोज़ नया कलर कर नहीं सकते, नया लुक दे नहीं सकते, पर website को तो दे सकते हैं ना। website भी क्या है, आपकी दुकान है, आपका स्टोर है। ये देखिए चेंज हो गया है ना। अब मैं इसको वापस रिवर्ट कर देता हूँ, मैंने अपना उसका कोड कॉपी करके रखा था कि ताकि मैं रिवर्ट कर सकूँ।
ये लिया और ये मैंने सेव कर दिया। अब उसका वापस रिवर्ट कर देता हूँ। ये देखिए, अब मैं चाहे जितने कलर चेंज करूँ, रोज़ उठ उठूँ और सुबह सुबह जैसे हम फेसबुक पे गुड मॉर्निंग का मैसेज लिखते हैं, वैसे आप अपनी website का कलर चेंज कर दो कि कल जिसने देखा था और आज जो देखने आए तो वो यही कह कि अरे वाह कितने जीवंत लोग हैं, उनकी आंखें आंखें खुल जाएं कि अरे वाह ऐसा होना चाहिए। तो वो आपसे अट्रैक्ट होगा कि भाई आप रोज़ कपड़े बदलते हैं कि नहीं बदलते हैं, नहा धो के तैयार होके रोज़ गेटअप बना के जाते हैं, तो आपकी आपका आपका जो बिज़नेस है वो क्यों नहीं, ठीक है। तो ये मिनिमम एक ऑप्शन होना चाहिए। उसके बाद जैसा कि मैंने आपको बताया कि आ, कि साहब है ना, ये पेज का, मेनू का, लेआउटिंग का, मॉड्यूल का, इंक्वायरी का, थीम का, ये चेंज करने का मिनिमम ऑप्शन होना चाहिए। आपके पास है ना प्रोफाइल सेट करने का, यूज़र नेम पासवर्ड चेंज करने का ऑप्शन होना चाहिए, ठीक है। और बाकी फंक्शन फीचर्स हों चाहे उस ना हो, उससे कोई मतलब नहीं है। अगला ऑप्शन फ्लैश का अगर हमारे पास चेंज करने का चेंज करने का ऑप्शन मिल जाए तो और अच्छा है, ये भी अच्छा है, लेकिन ये ऑप्शनल आप मान के चलें। ये फ्रिक्वेंटली आप है ना रोज़ रोज़ आप चेंज करना, उसकी डिज़ाइन करना थोड़ा सा थोड़ा सा पॉसिबिलिटी कम होती है। आप इसको रेयरली चेंज करते हैं, दो तीन महीने में चेंज कर सकते हैं। लेकिन मेरे कुछ क्लाइंट्स ऐसे हैं जो डेली चेंज करते हैं, डेली डालते हैं, डेली कुछ नया नया डालते हैं। ख़ासतौर से स्कूल कॉलेज वाले, वो रोज़ सुबह उठते हैं, अपने बच्चों की फ़ोटो खींचते हैं, कोई एक्टिविटी की फ़ोटो खींचते हैं और वो उस पर उठा के डाल देते हैं। तो आप अपने बिज़नेस के अंदर डाल सकते हैं कि आज मेरे पास मैंने नया स्टॉक ख़रीदा है, आज उसमें ये प्रोडक्ट्स अवेलेबल हैं। कल आपने क्या रहा कि आज हमारे पास वीआईपी क्लाइंट आया, आज हमने उनका वेलकम करा, आज हमारे दोस्तों की गोष्ठी हुई, मीटिंग हुई, बिज़नेस के रिगार्डिंग ये हुआ। आपने चार बातें उसमें रोज़ उसमें आप चिपका रहे हैं, तो आपको वो अगर ऑप्शन भी मिल जाए तो और अच्छी बात है, ये भी ऑप्शन उसके अंदर होना चाहिए। दूसरा सबसे अहम कि आपकी website Plug n Play होना चाहिए। Plug n Play मतलब हमारे पास हर सेक्शंस का इंडिविजुअल प्लग्स होना चाहिए और हम कभी भी कोई भी प्लग्स को उसमें डेवलप कर सकें। जैसे मैंने इसमें आरसीएल में दिखाया था ना कि यहाँ पर कई सारे प्लग्स हैं। जैसे अब मुझे एक नया प्लग जोड़ना है, मैं गया और मैंने यहाँ से नया प्लग जुड़वा लिया, खुद ही जोड़ लिया। अब मेरे पास वो प्लग्स उस पर्टिकुलर फंक्शन का प्लग नहीं है, तो मैंने उस पर्टिकुलर प्लग का डेवलपमेंट करवा लिया और अपनी website पे अटैच कर लिया। यह Plug n Play का ऑप्शन होना चाहिए हर हालत में, Plug n Play का ऑप्शन होना चाहिए कि अब ऐसा नहीं है ना, अब जैसे बहुत से ऐसे developer हैं जो कोड इस तरीके से बनाते हैं, उनकी कोडिंग स्टाइल इस तरीके से होती है कि अगर कोडिंग में भी अगर कोई चीज़ चेंज करना है तो उनको पूरा कोड डाउनलोड करते हैं, फिर उसके अंदर पूरी जद्दोजहद करते हैं, पूरा दोबारा से टेस्टिंग करते हैं, दोबारा टेस्ट करके वही स्टैटिक वाला मामला। नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। आपका पोर्टल, आपका चीज़ें जो हैं वो डायनेमिक डायनेमिक के साथ साथ Plug n Play होना चाहिए।
डायनेमिक बनाने में भी, डायनेमिक website बनाने में भी स्टैटिक और डायनेमिक होती हैं कि भाई अगर मैंने Plug n Play पे बनाया, मतलब मेरे पास हर कोड जो है छोटे छोटे टुकड़ों में, मैं कभी भी नया टुकड़ा जोड़ सकूं, कभी भी नया टुकड़ा उठाया, बनवाया, जोड़ दिया, और मुझे एक developer पे डिपेंड नहीं, मैं दूसरे developer को भी रोक लूँगा, भाई साहब तुम आ जाओ, तुम ये चीज़ बना दो, मैंने बनाया डाल दिया, है ना। डिपेंडेंसी नहीं, ऐसा नहीं कि आपने किसी एक से ही बनवाया तो उसी से है ना गुजारिश करनी पड़ रही है कि भाई साहब आप मेरे लिए ये चीज़ नया चीज़ बना दो, और वो बनाएगा, वो बनाएगा अपने हिसाब से बनाएगा, अपने हिसाब से डालेगा। नहीं, मल्टीपल प्लग्स का ऑप्शंस होना चाहिए। अगर पेज का प्लग अलग हो, मेनू का प्लग अलग हो, मॉड्यूल का प्लग अलग हो, इंक्वायरी का प्लग अलग हो, जैसे मैंने इंक्वायरी का प्लग अलग है, हर चीज़ का Plug n Play options होना चाहिए, उसकी एडिटिंग का भी, उसका डिस्प्ले का भी, और हर एक चीज़ का Plug n Play होना चाहिए। हर एक चीज़ का ऑप्शंस अलग अलग होना चाहिए कि आप उसमें कोई नया जुड़वाना हो तो उसमें पूरी कोडिंग को उथल पुथल नहीं करना पड़े। वो पर्टिकुलर आपने सेक्शन बनवाया, मॉडल बनवाया और आपने उसको लगवा दिया। जैसे अभी रिसेंट का अगर मैं बात करूं तो एक साहब ने मुझसे बोला कि एक मटेरियल आईआरपी का एक सॉफ्टवेयर बना दो, तो मैं पूरे उसमें सॉफ्टवेयर में जाके उंगली नहीं कर रहा हूँ, मैंने उस पर्टिकुलर सेक्शंस को बनाया और उसको उस प्लग को ले जाके उस website से अटैच कर दिया, जस्ट अटैच। बाकी जो website एज इट इज़ चल रही थी वो एज इट इज़ चल रही है, उसमें कोई करेक्शन नहीं करा। हाँ, मुझे करेक्शन करने की कब ज़रूरत पड़ेगी कि अगर मेरा पहला जो ये पूरा सॉफ्टवेयर चल रहा था वो बूटस्ट्रैप थ्री पे चल रहा था, अब मुझे बूटस्ट्रैप फोर पे कन्वर्ट करना है, तो मुझे जाहिर सी बात है जो मेरे एग्जिस्टिंग पूरे बूटस्ट्रैप फोर, बूटस्ट्रैप थ्री पे बने हुए जितने भी प्लग्स हैं उन सबको चेंज करके बूटस्ट्रैप फोर पे लाना पड़ेगा। और it is free services from the developer, मतलब ऐसा नहीं कि आपने बूटस्ट्रैप थ्री से बूटस्ट्रैप फोर करना है तो उसमें developer से developer कोई आपसे चार्ज करेगा, नहीं, वो उसकी जिम्मेदारी है कि वो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी में उसको अपग्रेड करके दे, है ना। बूटस्ट्रैप थ्री से बूटस्ट्रैप फोर कल के डेट में बूटस्ट्रैप फाइव आ जाएगा। जे क्वायरी three two point zero, one point five, one two point zero ऐसा चल रहा था, अब मैंने थ्री पॉइंट फाइव कर लिया, ये मेरी जिम्मेदारी है, मैं हर एक चीज़ को चेंज करूँगा। ये मेरी मेरी क्या किसी भी developer की तरफ से ये सेवा फ्री होना चाहिए हर हालत में, क्योंकि आपको वो एक मंथली रेंट, ईयरली या मंथली एक रेंटल पे कर रहा है, तो आपको सॉफ्टवेयर में, सॉफ्टवेयर की डायनेमिसिटी में आपको अपग्रेडेशन करते रहना रहना पड़ेगा। ये developer की जिम्मेदारी है और आप ये developer से करवाएं, नहीं तो आप developer चेंज कर दीजिए। अगर आपको ऐसा ये सारी चीज़ें आपके एप्लीकेशन में नहीं है, आपके फीचर्स नहीं हैं, तो आप मान के चलिए कि आप फुल ऑफ उसमें आप फूल बन रहे हैं, आपको लूटा जा रहा है, आप उसको बदलाव करिए, आप, आप उसमें ये बदलाव करवाइए। और ऐसा नहीं है, अगर मैं बात करूं तो चीपेस्ट प्रोडक्ट में ये सारे फंक्शन हैं तो भी कॉस्टिंग वही होगी, और जिसमें नहीं हो तो भी कॉस्टिंग वही होगी, है ना। developer आपको फूल बनाया है, चीपेस्ट देने की कोशिश कर रहा है, उसने मेहनत ही नहीं करी है अपने प्रोडक्ट्स में, एक बनाने में जब मेहनत ही नहीं करी है तो उसमें पैसा किस बात का। और इससे ज़्यादा अच्छे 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 प्रोडक्ट्स जो हैं मार्केट में फ्री में अवेलेबल हैं, तो आप उनसे फ्री वाला भी डिमांड कर सकते हैं। मतलब आपको सिर्फ होस्टिंग का और डोमेन का पे करना है, बाकी पे करने की ज़रूरत नहीं है। साफ साफ इनकार कर दीजिए कि मैं इसका डेवलपमेंट का आपको पैसा नहीं दूंगा, फ्री वाले ओपन सोर्स भी अवेलेबल है। फॉर एग्जांपल वर्डप्रेस अवेलेबल है, शॉपिंग कार्ट्स के लिए मैजेंटो, ओपन कार्ट, शॉपिफाई, बहुत सारे अवेलेबल हैं। अगर मैं आपको लिस्ट गिनाने चलाऊँ तो लाखों से सॉफ्टवेयर्स अवेलेबल हैं, बहुत लोगों ने बनाए हैं। और ओपन कार्ट में और कस्टमाइज़ में बहुत फ़र्क होता है। ये मैं आपको हमारा अगला पॉइंट्स मिल गया कि हमारे पास हम ओपन सोर्स बना बनाया pre defined free software use करें या कस्टमाइज़ यूज़ करें। मैं आपको अगले वीडियोस में मैं आपको इस चीज़ को एक्सप्लेन करूँगा। तो आप मेरे अगले वीडियो इस यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आपको हमारी सभी वीडियो ट्यूटोरियल सीरीज़ के अपडेट्स मिलती रहें। आप इमीडिएट कर लीजिए और अगले वीडियोस का आप देखें ज़रूर, इंतज़ार भी करिए और देखें भी ज़रूर, आपको बहुत जल्दी हमारी अगली वीडियोस मिलेगी। इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you.